ओम सिरी गने सायनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 अप्रेल शनिवार के रासी फल्क के बारे में कीह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेसराशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे या दोस्तो साथी साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरद्धी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्ष करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी महनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्से ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भूग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर सामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेग समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तों परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे-धीरे काबू में आ जाएंगी या दोस्तों साति-सात पैसे के लें पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस्थ से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तों साति-सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज स किसी को ठेस ना पहुचे जिहां दोस्तों अगर आप परिवार को जोड़कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्यता इस्तिति आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदि समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आवसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवशकता नहीं है क्योंकि महनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ केसी रहने वाली है दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात सेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल है दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रह नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं, दोस्तो आपको पैसे के लेन दिन में भी अधिक फायदा होगा, रुके हुए सभी कर रहे हैं आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी, जि आपके लिए काफी लापडाइक साबित होंगी, दोस्तो साथ इसाथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेश कर सकते हैं, जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लापडाइक साबित होंगे, नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा द देसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तों साती साथ यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवशक्ता पढ़ सकती है दोस्तों साती साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस इसका एक मिश्रन तयार कर लें इसके बाद आप इस मिश्रन को भगवान शनिदेव का इसमनन करते हुए चीटियों को खिलाएं और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस् परिशनियों कंत करेंगे और आपके समस्त कार रहें भगवान शनिदेव के आसिरवास से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शनिदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस शनिदेव अवश्य लिखें और